तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं ILT20 2023 का Final Match. दोस्तों जो Final Match है ना, Desert Vipers versus Gulf Giants के बीच में खेला जाएगा। अगर हम इन दोनों टीमों की बात करें तो इससे पहले तीन match में आमना सामना हुआ। जो लीग के दो match खेले गए, पहला और दूसरा match उसे गल्फ जायंट desert vipers का सफाया कर देता है। कहता तेरे नाम के पीछे वाइपर्स है तो सफाया करने में तेरे आसानी होगी। लेकिन उसके बाद desert vipers की जो टीम है ना, वो करती है पलटवार, लेती है पिछली दोनों हारों का बदला एक ही match में, क्योंकि क्वालिफायर वन जो match होता है ना, desert vipers gulf giants का सफाया करती है और खुद तो पहुंच जाती है फाइनल में। इनको भेज देती जाओ भैया तुम पहले एम आई अमीरात से लड़ के आओ, वहां से जीतोगे तो फिर मेरे पास आना। तो गल्फ जायंट्स कहता है अच्छा मेरा इम्तिहान ले रहा था तो हम इम्तिहान में पास हो गए, क्योंकि हम एम आई अमीरात को match हरा के फिर से तुम्हारे सामने आ गए पिछली हार का बदला लेने के लिए, क्योंकि हमें बनना है चैंपियन। जो गल्फ जायंट्स होता है ना, वो चैंपियन बनेगा तो अच्छा लगेगा। desert vipers कहता है अच्छा हम यहाँ पे सफाया करने आए हैं, तेरा सफाया करके चैंपियन बनेंगे, अगर हम चैंपियन बनेंगे तो ना अच्छा लगेगा। तो भैया दोनों टीमें ही चैंपियन बनना चाहती, चाहे गल्फ जायंट्स की बात कर ले चाहे desert vipers की बात कर ले, लेकिन पता है ना बनेगा चैंपियन कोई एक, तो कौन बनेगा चैंपियन और कौन आज का match हार जाएगा और बोलेगा यार चूक हो गई, चैंपियन ना बन पाए। अगर आप ये जानना चाहते हैं ना तो ये वीडियो आपके लिए, बस करना क्या है, पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए आपको देखनी है। तो चलो फिर जल्दी से मैं स्टार्ट करता हूं, तो आप भी जल्दी से भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर डालो, क्योंकि आपको पता मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूं, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अगर आप ही भाई का सपोर्ट ना करेंगे तो कोई बाहर जाएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। करना क्या, आपको कुछ भी नहीं करना भाई साहब, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और हाँ, अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो काफ़ी ज़्यादा फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मजे में, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लिया गया, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग, ये जो match है ना, संडे 12th February India time अनुसार सेवन थर्टी पी एम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मुकाबला खेला जाएगा Dubai international cricket stadium Dubai में। यहाँ के मैदान पे अभी तक आईएलटी इंटरनेशनल टी ट्वेंटी के चौदह match खेले गए, जिसमें से छह match में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, आठ match में क्या हुआ टारगेट चेज, यानी ज्यादा मैचों में यहाँ के मैदान पे क्या होता है टारगेट चेज होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का एक सौ तिरसठ, एक सौ तिरसठ रन। टारगेट चेज की बात करें एक सौ पचपन, एक सौ पचपन के नीचे स्कोर बनेगा तो दस match में से आठ match में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर प्लस स्कोर बनेगा तो दस match में से आठ match में टारगेट डिफेंड हो सकते हैं। एक सौ पचपन से एक सौ इकहत्तर के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना अभी जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो match होते हैं ना, थोड़ा सा आपको मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलते हैं। क्यों मिलते हैं? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है वो हार्ड है। हार्ड सरफेस होने की वजह से होता है क्या है कि जो बॉल होता है ना, जो तेज गेंदबाज होते हैं, न्यू बॉल से जो उनकी बॉल होती है स्विंग करती है, तो शुरू के चार पाँच छः ओवर बल्लेबाजी करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है तेज गेंदबाजों के सामने। लेकिन जैसा थोड़ा सा बॉल की शाइनिंग खत्म हो जाती है तो जो बॉल होता है बैट पे अच्छे से आने लगता है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है वो बैटिंग कंडीशन है, तो फिर बाद में रन भी बनते हैं। और बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 58 मीटर से 70 मीटर की है, मतलब ना बहुत ज़्यादा बड़ी है ना बहुत ज़्यादा छोटी है। जो स्पिनर्स गेंदबाज है उनको मतलब विकेट भी मिलते हैं तो उनको रन भी पड़ते हैं, तो इसलिए यहाँ पे जो match होता है ना थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग match होता है। हम ये भी कह सकते हैं कि बैलेंसिंग पिच है बल्ले और गेंदबाजों के लिए, तो मीडियम स्कोरिंग match तो होना ही है ना। अगर हम आज के match में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 43 से 48 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 155 से 170 के बीच में देखने को मिल सकता है। और भाई लोग अगर हम यहाँ के मैदान पर दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो desert vipers ने सात match खेला, पांच जीते, बस दो match हारे। तो मतलब desert vipers की जो टीम है ना, दुबई का मैदान पसंद है, कह रहा भैया आई लव you Dubai, मैं ना यहाँ पे आता हूँ, मैचेस जीतता हूँ। Gulf Giants की बात करें तो इन्होंने छह match खेला, छह में से चार जीते, दो हारे। तो Gulf Giants भी कह रहा है I love you too Dubai, मुझे ना आप भी पसंद हो। वैसे अगर हम बात करें Desert Vipers versus Gulf Giants की, तो यहाँ के मैदान पे तीन बार आमना सामना हुआ, जिसमें से एक match जीता desert vipers ने और दो match जीता Gulf Giants ने। तो Gulf Giants कहता ओह तेरी, मतलब यहाँ के मैदान पे हमने desert vipers तुम्हारा ज़्यादा बारी सफाया किया, मतलब ज़्यादा बारी तुमको यहाँ पे मैच हराया। तो यहाँ पे सोच रहा होगा desert वाइपर्स, हाँ यार इस मैदान पे हम दो match हारे हैं और दोनों Gulf Giants से हारे हैं, तो ऐसा करते हैं ना हिसाब बराबर कर लेते हैं। तो भाई लोग आज के match में क्या होगा चलो जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर डिजर्ट वाइपर की। आप सबको पता जी इनकी ओपनिंग जोड़ी है रोहन मुस्तफा और एलेक्स हेल्स। एलेक्स हेल्स की बात करें शुरू के जो चार पांच match था उसमें काफी ज्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करी, लेकिन चार पांच match या छह match हो गए इनका बल्ला बिल्कुल भी ना चला, मतलब बिल्कुल भी ना चला। ये सोच रहे होंगे क्या हो गया यार मेरे बल्ले को जो चल ना रहा है। रोहन मुस्तफा की बात करें तो इनकी भी वही कहानी, अभी अच्छी परफॉर्मेंस ना कर पा रहे हैं। कॉलिन मुनरो की बात करें तो इनको शुरुआत अच्छी मिलती, बीस पच्चीस तीस की पारी खेलते हैं, लेकिन लंबी पारी ना खेल पा रहे। लेकिन सैम बिलिंग्स की बात करें, सरफेन रदरफोर्ड की बात करें तो अपनी टीम को काफी अच्छे से संभाल ले, मतलब कहते कोई बात नहीं, अगर शुरुआत अच्छी ना हो रही तो हम दोनों आएंगे मिडिल ऑर्डर में, बल्लेबाजी को संभाल लेंगे, बाकी जरूरत पड़ने पे वानिंदु हसरंगा भी या टॉम करन भी काफी ज्यादा जबरदस्त बल्लेबाजी कर सकते हैं। जैसा कि पिछला match याद हो ना, टॉम करन की वजह से desert vipers जीता था, क्योंकि टॉम करन आए थे, छाए थे, जबरदस्त बल्लेबाजी करी थी। तो जो इनकी बल्लेबाजी है लंबी है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि शुरू वाले बल्लेबाज Alex Hales, Rohan Mustafa, Colin Munro उतनी अच्छी बल्लेबाजी ना कर पा रहे, लेकिन इनको पता है कि जो हो गया सो हो गया, अभी Final Match है, यहाँ पे अच्छी बल्लेबाजी करते हैं और चैंपियन बन जाते हैं, क्योंकि बल्लेबाज तो अच्छे हैं, हो जाता है कभी कभी आउट ऑफ फॉर्म थोड़ा सा हो जाते हैं, लेकिन इनको फॉर्म में आने में टाइम कब लगता है। बाकी अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो जो शेल्डन कॉटरेल है हमेशा न्यू बॉल से विकेट निकालने किफ़ायती बने। ल्यूक वुड की बात करें तो ये न्यू बॉल से भी विकेट निकालने किफ़ायती होते हैं, डेथ में भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो वह नंडू हसरंगा, हसरंगा साहब आते हैं, छाते हैं, मतलब ऐसा हो जाता है कि इनके सामने रन बनाना छोड़िए, विकेट बचाना भी कभी कभी मुश्किल हो जाता है। गस अटकिंसन की बात करें तो ये भी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, मतलब बहुत जबरदस्त नहीं कह सकते लेकिन ठीक ठाक गेंदबाजी कर रहे हैं। तो यहाँ पे डिजार्ट वाइपर्स टीम की बात करें तो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों काफी ज्यादा बेहतर है, लेकिन बस वही है कि बल्लेबाजी शुरू की जैसा मैंने पहले बताया अभी आउट ऑफ फॉर्म चल रही है। बाकी Gulf Giants की बात करें तो Gulf Giants बोलेगा और तेरी अपनी बल्लेबाजी देखिए, क्योंकि क्रिस लिन और जेम्स विंस ओपन करते आते हैं। अगर हम यहाँ पे जेम्स विंस भाई साहब की बात करें तो वन मैन आर्मी की तरह खेलते हैं यार, इनको आउट करना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है। क्रिस लिन की बात करें तो ताबड़तोड़ लिन है, मतलब आते हैं बस चौके छक्के मारते रहते हैं। बाकी गेरहार्ड इरास्मस की बात करें जैसे जरूरत होती संभल संभल के बल्लेबाजी करते हैं। सिमरन हेटमायर की बात करें ये भी काफी अच्छे तरीके से फिनिश करते हैं। बाकी जो इनके ऑलराउंडर्स है ना, इनको काफी ज्यादा बैलेंस दे रहे हैं, जैसे कि David Wiese, Colin de Grandhomme, Carlos Brathwaite, ये ऐसे खिलाड़ी हैं ना, अगर हम यहाँ पे इन तीनों की बात करें ये तीनों चार चार ओवर गेंदबाजी भी कर सकते हैं और लंबी बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। कौन? कॉलिन डी ग्रैंडहोम और कार्लोस ब्रैथवेट। तो मतलब जो इनकी बल्लेबाजी है सात आठ नंबर तक का आ रही है और लगभग सभी बल्लेबाज बढ़िया परफॉर्मेंस कर भी रहे हैं अपने टीम के लिए। बाकी गेंदबाजी की बात करें तो भाई साहब जो गेंदबाजी है ना इनकी काफी ज्यादा कमाल की, क्योंकि क्रिस जॉर्डन के सामने भाई साहब रन बनाना छोड़िए विकेट बचाना मुश्किल हो रहा है। सबसे हाईएस्ट टेकर हो गए हैं, मतलब सबसे ज्यादा विकेट ले चुके हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे डेविड वीजे की बात करें तो डेविड वीजे की जो गेंदबाजी चलती है बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त चलती है टी ट्वेंटी में। ये भी मतलब क्रिस जॉर्डन के बाद दूसरे नंबर के सबसे ज़्यादा विकेट चटकाने वाले गेंदबाज बन गए हैं इंटरनेशनल टी ट्वेंटी लीग के। और जब से कार्लोस ब्रैथवेट आए भैया इन तो मतलब ऐसी गेंदबाजी करते हैं भाई साहब, मतलब इस पिच का दुबई के मैदान का क्या फायदा उठाया ना, मतलब ऐसी गेंदबाजी करते हैं इनके सामने रन बनाना काफी ज्यादा मुश्किल होता है और विकेट भी निकालते रहते हैं। बाकी संचित शर्मा की बात करें तो न्यू बॉल से बढ़िया गेंदबाजी कर जाते हैं। तो यहाँ पर जो टीम है जेम्स विंस की Gulf Giants, चाहे बल्ले की बात कर लो गेंद की बात कर लो, हर जगह काफी ज्यादा बेहतर काफी ज्यादा बैलेंसिंग नजर आ रही है। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो कहीं ना कहीं मुझे थोड़ा बहुत हल्की सी जो Gulf Giants की टीम है ना वो डिजार्ट वाइपर से बेहतर नजर आ रही है। तो एनालिसिस करने के बाद तो मुझे यही लग रहा है, बाकी सारी चीजें मैंने बता दी, आपको क्या समझ में आ रहा है कमेंट करके बता सकते हैं। चलो अब वो जानते हैं फाइनल टीम कौन सी टीम जीत सकती है, जो match होगा कौन सी टीम बनेगी चैंपियन। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। करना क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, इतना तो कर सकते हैं ना अपने भाई का सपोर्ट करने के लिए। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियम अनुसार अगर हम इस match की बात करें, ये जो match है ना वो फिफ्टी फिफ्टी है, fifty Gulf Giants and fifty Desert Vipers. लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है जो match है ना डिजार्ट वाइपर्स अपने नाम पे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से जो match है डिजार्ट वाइपर्स अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना है? क्योंकि इस match की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे Telegram पे मिलेगी। जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो काफ़ी फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मजे में। तो भाई साहब आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिया गया, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले match के prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.